कैतल में लगाए गई समराट मेहर भोच की प्रतिमा के नाम के साथ गुरुजर शब्द लिखनी को लेकर राजपूत समाज कुस्से में है और मामला लगतार तूल पकड़ता जा रहा है। जगे चलक जाम की जाएगी और गाओं में भाजबानिताओं की एंट्री बंद की जाएगी। राजपूत समाज के युवा विकास चोहान ने कहा कि कैथल में समराट मेहर भोच की मूर्थी के साथ साज़िश के तहत गुरुजर शब्द भी जोड़ दिया गया। कुजर समाज ने और इनके नेताओं ने मिलकर पूरी साज़िस से थड़ एक चोंप पर परतीमा लगाई है। परतीमा लगाओ महापूर्सों की परतीमा है कोई भी समाज लगा लो कोई दिक्कत नहीं है। पर ऐसा हुआ वहापे अमने वहापर अपनी मांगे मनवाने के लिए डीशी साब को एका ज्यापन दिया। डीशी साब ये महापूरु सक्षेत्रिय हुए है। इनके आके कुजर सबद ना लगे। तो वहापे टीशी साब ने में बोल दिया कि कोई बात नहीं हमें आपकी बात को सीम साब तक पुचाएंगे। सीम साब तक उन्होंने बात नहीं पुचाई दो दिन का टाइम मांग लिया। सोड़ा तारिक कोई कट्टी हुए दें वहापे कथर के अंदर। उन्हीं तारिक में जब हम वहां पे गए अमने सांती पूरवक डीशी साफ के अपना ओपीस में गए। लगवक बारा बजे हम उनके ओपीस में पहुंचे और उन्होंने हमको सड़े पांच बहें तक महीं पर पठा के रखे। आसवासन देते रहे हमें हमारी बात हो रही है सी हम अभीस में लाष्ट में आरके उन्होंने बात बोल दी कि बच जव तुमसे उत्ता है वो कर लो वहाँ पर पूलीस वाड़ों ने मारे पात जो समाज के लोग ते राजबू समाज के उन पे लाठिया डंडे बरसाए आंस लेरी लिखा गया है वहाँ पर सारी ताना साही सरकार की रही वहाँ जीला तक्स असो कुच्जर लिलराम कुच्जर वहाँ विदायक और शिक्सा मंत्री दायक कमरपाल उसको वहाँ पर जाना था मुख्या धीधी दाये वहाँ पर इसने देख राजबुत्तों के विरोध कि वहां पर आये हैं कि सर्कार के जंडे है इस तरी चेजह कर रही हैं कभी किसानों मिसादन के नापर जंदjo Complet को है अभी जाट आंदोल नाम पर इंट्रते अने राजपुर समाज भी मिन्स काम कर दिया तो क्या मांगे यह हैं आने वाले टाइम में बीजेपी सरकार का बेडा गरक होगा और गाउं के अंदर रादोर ब्लोक के क्या पुरेरियाना के और यूपी के उत्तर परदेश के सभी गाउं के अंदर इनके पोड लगा दिये जाएगे नो एंट्री के बीजेपी का कोई भी पदादिकारी यहां प कि दिये जिगादरी से जिगादरी में इसने अपना वोट बैंक पाने के लिए बुजजर समाज़ का बुजर समाज सेवासंग के रिष्चे काम कर रहे हैं, पूरा राजबूत समाज, अपना क्या नाम जी? विकास चोहन. अगर आप ये वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं, तो लाइक जरूर करें, और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, धन्यवाद.